एक समय की बात है, जब एक छोटे से शहर में एक परिवार रहता था, उस परिवार में नैना, निखिल और उनके बच्चे भी रहते थे, निखिल की बड़ी बहन भी उनके साथ रहती थी, जिसका नाम शीतल था, कुछ महिनों पहले ही शीतल के पती की मौत हो गई थी, अपने भाई भावी के पास ही वो रहने लगी थी, नैना, अपनी नरत शीतल को बिलकुल भी पसंद नहीं करती थी, वो हर वक्त शीतल को टोंट मारती रहती और परिशान करती रहती थी, एक दिन की बात है, जब नैना, रसोई में काम कर रही होती है, भावी, आज मुझे अपने तबियत कुछ ठीक नहीं लग रही, अच्छा फिर आज खाना नहीं बनाओगे, मतलब मुझे बनाना पड़ेगा क्या, मुझे चिंकी के स्कूल भी जाना है, इतना काम है क्या करूँ, नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, आप जाओ, मैं कर लूँगी, नैना स्कूल की बहा जाने घूमने निकल जाती है, और शीतल बेचारी तबियत खराब होने पर भी घर का पूरा काम करती है, और खाना भी बनाती है, उसके बाद जब निखिल घर आता है, तो शीतल एकदम रो पड़ती है, क्या हुआ दीदी, आप रो क्यों रही हो, कुछ नहीं हुआ भाई, वो तो बस मेरी तबियत बहुत खराब है, बुखार है बहुत तेज, और घर का पूरा काम किया तो शरीर काप रहा है, इतने में नैना बाहर से आ जाती है, निकल नैना से गुस्से में बोलता है, कि उसने शीतल देदी को काम क्यों करने दिया, हे भगवान मुझे तो पता भी नहीं इनकी तबियत खराब है, और मैंने तो इनको कुछ काम करने को भी नहीं बोला, मैं तो अपने बच्चे की कसम खा रही हूँ, शीतल ये सब देखती ही रह जाती है, कि कैसे उसकी भाभी अपने आपको बचाने के लिए कसम तक खा गई, बेचारी शीतल खुद ही जूठी बन जाती है, और उसका भाई भी उससे उससा हो जाता है, अब नैना रोज ही कुछ नकुछ करके शीतल को बुरा बनाने लगती है, निखिल को भी यही लगने लगता है, कि उसकी बीवी सही है, और शीतल ही उसकी बीवी के साथ बुरा कर रही है, शीतल बेचारी अ घर के कामों में लगी होती है, कि तभी निखिल बाहर से आता है, अरे अरे क्या हुआ, बड़ा खुश दिख रहे हो, अरे आज मुझे आफिस से शिमला का ट्रिप मिला है, हम सब शिमला जा रहे हैं, अरे वा, ये तो बड़ी खुशी की बात है, देदी भी हमारे साथ जाएं ये सब देखकर, निखिल बड़ा ही खुश होता है, पूरा दिन ड्राइव करने के बाद, वो लोग शिमला पहुँच जाते हैं, और वहां एक होटल में रुखते हैं, चलो आज तो रात काफी हो गई है, तो सब सो जाते हैं, कल सब घूमने के लिए निकल बढ़ेंगे सब लोग उस रात सो जाते हैं, निखिल और नैना एक कमरे में सोते हैं, और दूसरे कमरे में शीतल और चिंकी सो जाते हैं, सब इतना ठक चुके होते हैं, कि गहरी नेंद में सो जाते हैं, पर शीतल को नई जगह नेंद नहीं आ रही होती, वो करवट बदलती रहती है, शी शीतल उठकर जाकर देखती है, तो वो खिड़की से जांकती है, होटल के बाहर पेड़ के नीचे एक ओरत बैठी ठंड से ठिठुर रही होती है, और रो रही होती है, हे भगवान, ये ओरत इतनी ठंड में यहां क्या कर रही है, ऐसी बर्फ में तो ये मर जाएगी, शीतल जल शीतल के कानों में चुबने लगती है, वो घबरा जाती है, आप कौन हो, यहां इतनी ठंड में क्यों बैठी हो, और ऐसे क्यों रो रही हो, शीतल इतना कहती है कि वो औरत तुरंट पीछे मुरती है, शीतल के सामने एक भयानक शकल की चुड़ैल होती है, जिससे देखकर उ वो वहीं बेहोश हो जाती है, यह तो मच से डर गई, सुभे होती है, और निखिल नैना को उठाता है, दोनों तयार होकर शीतल की कमरे में जाते हैं, तो वहां शीतल नहीं होती, यह दीदी मेरी बच्ची को अकेले छोड़कर कहां गायब हो गई, नैना चिंकी को जल्दी स त्यार करती है, और अभी तक शीतल का कुछ पता ही नहीं चलता, अब सब लोग परिशान होने लगते हैं, कि शीतल गई तो कहां गई, और ले आओ अपनी दीदी को, उन्होंने तो सब को परिशान कर दिया है, नैना इतना बोलती ही है, कि तभी सामने से शीतल आखड़ी हो पता है मैं कितनी ठंड में थी, ऐसी ठंड में बठे हो कभी, अरे ये दीदी कैसी अजीब बात कर रही है, और इनके आवाज को क्या हुआ है, सब लोग घूमने के लिए निकल पड़ते हैं, पर शीतल एक कोने में बैठी रहती है, वो ना किसी से बात करती है, और ना एंज दाल देती है, उसके बाद सब अपने घर वापस आ जाते हैं, चिमला का ट्रिप था तो बड़ा मज़ेदार, हाँ सच में, पर दीदी का समझ नहीं आया, जाते टाइम इतनी खुश थी पर अगले दिन से अजीब हो गई थी, वो तो हमेशा से ही अजीब लगती है, सब लो नैना की बाद पर शीतल कोई जवाब नहीं देती, इससे नैना को उन पर गुसा आ जाता है, नैना गुसे में शीतल का हाथ पकड़ती है, हाथ पकड़ते ही नैना की हालत खराब हो जाती है, शीतल का हाथ बर्फ की तरह ठंडा होता है, एक दम ठंडा, उसके बाद शीतल ज पकड़ेगी अब तू, आजा पकड़ना। तो वहाँ सब कुछ ठीक होता है। अब अगले दिन जब निखिल आफिस के लिए और चिंकी स्कूल के लिए निकल जाती है तो बस नैना और शीतल घर में रह जाते हैं। दीदी, मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है, मैं आराम कर रही हूँ, आप जरा घर का काम निपटा लो। तेरी नौकर बैठी हूँ मैं, तेरा काम में करूँगी अब। ये कैसे बोल रही हो, क्या पहली बार काम कर रही हो मेरा, पता है न, मुझसे पंगा लिया तो क्या होगा, ये भाई बहन का सारा प्यार खत्म कर दूँगी। शीतल अचानक चुडैल में बदल जाती है और जूर से नैना का हाथ पकड़ कर अपनी तरफ खीचती है। लगता है कल रात की बात भूल गई तू, मुझसे पंगा लेगी ना तो बर्फ की तरह जमा दूँगी, समझे। चोड़ो, चोड़ो मुझे, जल्दी चोड़ो, मेरा हाथ, कैसे मेरा हाथ जम जाए, चोड़ो मुझे, मेरा हाथ जम जाएगा, बहुत ठंडा है, चोड़ दो मुझे, चोड़ दो, चोड़ दू तुझे, कैसे चोड़ दू, अभी तो मैं तुझसे गिन गिन कर बदले और मैं शीतल नहीं एक चुडैल हूँ तेरे इस बात पर कोई यकीन नहीं करेगा। की आवाज आ रही होती है। अंदर शीतल उस चुडैल के साथ बैठी होती है। और शीतल के शरीद में कभी प्रवेश नहीं करती। नैना भी कभी शीतल को दुखी नहीं करती। और सब ठीक हो जाती है।